Ayushmann Khurrana की मूवी ड्रीम गर्ल आज रिलीज हो गई है। फिल्म को लेकर दर्शकों के बीच काफी उत्साह था और फिल्म के ट्रेलर को भी फैंस ने बहुत पसंद किया था। अब फाइनली आयुष्मान की मूवी रिलीज हो चुकी है और दर्शकों ने इस फिल्म को बहुत पसंद किया है। मूवी में आयुष्मान के किरदार को लोगों ने बहुत पसंद किया है। मूवी में आयुष्मान कहीं रामलीला में सीता बने हुए दिखाई दे रहे हैं तो कहीं फोन पर पूजा बनकर लोगों से बात करते हुए नजर आ रहे हैं और जिस हिसाब से दर्शकों का रिस्पांस है उससे यही लगता है कि मूवी सुपर डुपर हिट होने वाली है। इस मूवी ने अपनी रिलीज के साथ ही धमाकेदार ओपनिंग की है और फिल्म की शानदार ओपनिंग आयुष्मान की लाइफ में चार चांद लगा सकती है। इस फिल्म का बजट 25 करोड़ रुपए है और इस फिल्म ने अपनी शुरुआत शानदार ओपनिंग के साथ की है और रिपोर्ट्स के मुताबिक फिल्म पहले ही हफ्ते में अपने बजट का पैसा कवर कर सकती है। फिल्म की बात करें तो फिल्म में आयुष्मान एक ऐसे लड़की का रोल प्ले कर रहे हैं जो लड़कियों की तरह बातें करता है, साड़ियां पहनता है और कॉल सेंटर में पूजा नाम की लड़की बनकर लोगों से बात करता है और उसकी मीठी आवाज़ के काफ़ी सारे लोग दीवाने हैं। आपको बता दें कि रिलीज़ होने से पहले कल बॉलीवुड सितारों के लिए फिल्म की स्क्रीनिंग रखी गई थी और सभी ने इस फिल्म को सुपर डुपर हिट बताया। बड़े पर्दे पर आयुष्मान और नुसरत की जोड़ी ने पहली बार में ही धमाल मचा दिया है।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.